एम्बुलेंस मरीजों की जीवन रक्षा के लिए है, पर शैतान लोग इस एम्बुलेंस का भी दुरुपयोग करने से बाज नहीं आते। शराबबंद बिहार में शराब की ढुलाई जब इसी एम्बुलेंस से होती है तो सड़क पर बीमार को लेकर चलने वाले एम्बुलेंस पर भी लोग शक की निगाह से देखते हैं। यह तस्वीर बिहार के सारण की है, जहाँ एम्बुलेंस के भीतर से भारी मात्रा में शराब पकड़ी गई, जिसकी कीमत करीब दस लाख रुपए बताई जा रही है। इस एम्बुलेंस को जरा गौर से देखिए। यह शराबबंदी वाले बिहार में शराब तस्करी का नया खुलासा है कि शराब माफिया कैसे नए नए तरीके अपनाकर शराब की तस्करी कर रहे हैं। इस एम्बुलेंस को जब सारण के उत्पाद विभाग की टीम ने पकड़ा तो केरल नंबर के इस एम्बुलेंस में शराब की भारी खेप मौजूद थी। एक लाइफ सेविंग एम्बुलेंस में हरियाणा से भारी मात्रा में विदेशी शराब की खेप सारण लाया जा रहा था, जिसे मसरक थाना क्षेत्र के बंसोही उत्पाद चेक पोस्ट पर रोका गया तो शराब तस्करी के पोल खुल गई। सारण के उत्पाद अधीक्षक रजनीश ने बताया कि एम्बुलेंस में शराब की तस्करी की गुप्त सूचना मिली थी। उस सूचना के आधार पर चेकिंग लगाकर जांच की जा रही थी। जब यह एम्बुलेंस सामने आई तो इसको रोकने के क्रम में यह एम्बुलेंस भागने लगा। तब उत्पाद विभाग की टीम ने इसे पीछा करके पकड़ा। जब इसमें आगे बैठे चालक और एक अन्य से पूछताछ की गई तो इस एम्बुलेंस के ड्राइवर ने कहा कि इसमें कुछ नहीं है। पकड़े गए दोनों वार्ड बॉय की लिबास में थे। जब एम्बुलेंस के पीछे तलाशी ली गई तो उसमें भारी मात्रा में शराब भरी हुई थी। यह एम्बुलेंस दिल्ली से चली थी, जिसे सारण ही पहुंचना था और इसमें हरियाणा से शराब भरी गई थी। बरामद शराब की कीमत लगभग 10 लाख रुपए के आसपास बताई जा रही है।
गुप्त सूचना मिली थी कि हरियाणा से एक आ रहा है गाड़ी, इस पर कुछ विदेशी शराब लदा हुआ है। हम लोगों ने बंसोही चेक पोस्ट पे हमारा जांच चल रहा था, वहीं पे इस एम्बुलेंस को हम लोगों ने ये रोका तो लेकिन भागने लगा। उसमें तरैया के पास गाड़ी को पीछा करके पकड़ा गया। इसमें दो इसमें एक दो व्यक्ति बैठे हुए थे आगे और वो पूरा अपने वार्ड बॉय के बेस में बैठे हुए थे। उनके द्वारा बताया गया कि नहीं एम्बुलेंस है, लेकिन जांच करने पर पीछे भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किया गया है। दोनों को गिरफ्तार करके आगे पूछताछ की जा रही है। उनके द्वारा बताया गया कि ये दिल्ली में उनको गाड़ी मिला है, लेकिन हरियाणा से शराब आ रहा है और ये कहाँ जा रही है आगे के हम लोग पूछताछ करके आगे जो भी व्यक्ति होंगे उन पर कार्रवाई के लिए ये करेंगे।
सबसे बड़ी बात यह है कि बिहार में शराबबंदी के पाँच साल गुजर चुके हैं और ऐसे में अब भी शराब माफिया पीछे नहीं हट रहे हैं। लोगों तक, शराब पीने वालों तक शराब पहुंचाने की जो एक नया नेटवर्क यहां पर शुरू हो रहा है, उस नेटवर्क में अब एम्बुलेंस भी शामिल है। खुलासा के लिए छपरा से बिपिन बिहारी प्रसाद की ये खास रिपोर्ट।